पक्का तुम इस चीज़ पर जीपियस लगाना नहीं चाहते उससे मदद मिलेगी बहुत खतरा है लेकिन हम सब ऐसी चाल को समझने में बहुत माहिर हैं वैसे भी हमें ट्राकर की ज़रूरत नहीं हमारे पास आप्टमिस है लेकिन डिसेप्टिकोंस ने ने आते हुए देख लिया तो क्या होगा कब तक देर हो चुकी होगी आपका आदेश मिलते ही हम भी यहां से निकल पड़ेंगे सर गुड़ लग ऑप्टमिस ख्याल रखना अन्जाम चाहे जो भी हो ये जान लो के राचट को तुम्हारे इसकार नामे पर बड़ा गर्व होगा चलो बच्चे इसे शुरू करें क्वेंटम साइबर मेजर लाकर दो क्या मैं तुम्हें तुम्हारा नौकर नजर आता हूँ आटोबाट नौक आउट? हमारा मेमान जो भी मांगे उसे लाकर दो जैसा तुम कहो तो तुम्हारे मुताबिक ये साइबर मेटर एक टिपिकल मॉलेक्यूल की जगे से के रियाक्शन से बनता है? हाँ और गहराई से जार्च करने के बाद इसकी वज़ा सिंथेटिक एनेजॉन के फॉर्मिले का अंस्टेबल होना भी है यानि एक नहीं दो वज़े है बिलकुल पहले मेरा ये अंदाजा था लेकिन फिर यकीन हो गया एक बाद फॉर्मिला के वेरियाबल को सुधार दिया जाए फिर उस स्टेबलाइस सिंथेस्टिक माटिरियल को साइबर नूकलिक एजिट के साथ मिलाया जा सकता है और साइबर मेटर का स्टेबल फार्म बनाया जा सकता है क्या बात है हाँ, वाकए कमाल की बात है देखा जाये तो अगर हम उन बीस्ट को नहीं मरवाते तो आज ये सब भी मुम्किन नहीं होता मतलब मैं ये कहना चाहरा हूँ कि तुमने जो स्पेसिमेंस मंगवाए थे वो अब कभी दोबारा काम नहीं कर पाएंगे है ना काम बहुत है और वक्त कब है डॉक्टर काम पर लग जाना चाहिए है ना बिल्कुल प्राइम काफी देर से तुमने कोई खबर नहीं दी उपर सब कुछ ठीक तो है ना अभी तक तो ठीक है एजेंट फाउल है जब कॉन्स को लेजर भीक का सिगनल मिल जाएगा तब वो क्या करेंगे हम यह उमीद कर रहे है कि शिप के रेडार में दिखने से पहले आप्टिमिस को शिप नजर आ जाएगी वो सब संभाल लेंगे मुझे आप्टिमिस की फिकर नहीं हो रही नागाउट मुझे एक फ्रेश सी एने सैंपल चाहिए मैं परेशान हो गया हूँ नागाउट ये लेकर आओ नागाउट वो लेकर आओ आज ऐसा लग रहा है कि मैं सिर्फ इसी काम के लिए यहां हूँ एक वो दिन था जब इस लैब को सिर्फ मैं चलाता था और अब मैं सिर्फ एक वेटर बन गया हूँ कुछ चाहिए वो वो आइसो प्रॉप मुझे मिल नहीं रहा तो मैं किस मर्स की दवा हूँ तो मैं सिर्फ प्रॉप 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 उर्प्रॉप चाहिए कि मैं सिर्फ इसे एक वेफ बने डिए रहा है वो और दिए वो आवा अब दूब आवा कुछ ही देर में सारी दुनिया बदल जाएगी क्या कहा तुमने तुमें लेजर बी का सिगनल मिल रहा है लेकिन कैसे स्टार्स्क्रीम तुमने आटो बॉट के बेस को बरबाद कर दिया था है न वो भी बे रहनी से माई लॉड क्यों क्या बात है क्योंकि हमें लेजर बी का सिगनल मिल रहा है लेकिन ये कैसे मुमकिन है वो तो यहीं साउंड वेव पर लगा हुआ है इसलिए मुझे यकीन है कि ये आटो बॉट्स की कोई चाल है जिसे वो हमारे ठिकाने का पता लगा कर हमारे कैदी को छुड़ा कर ले जाए लेकिन मैं ये सोच रहा हूं कि वो इतने बड़े और मुश्किल प्लैन को बिना किसी बेस के अंजाम कैसे दे पाए होंगे मैं, मैं प्लेग अटी सुथार्दा हूंफ